नमस्कार मैं अजय दीप बादवा एक फिट्स ते रेडियो खांची के सभी श्रोताओं का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज मेरा जो विशे है जिस पर मैं बात करना चाहूंगा आपसे वो विशे है अच्छा स्वास्त मुझे स्वामी वेकानन्द की एक लाइन याद आती है एक पंक्ती याद आती है कि एक अच्छा मस्तिष हमेशा एक अच्छे शरीर में निवास करता है A healthy mind resides only in a healthy body यानि आप चाहते हैं कि जीवन में आगे बढ़ें, बहुत विद्वान हो आपका मस्तिस्ख बहुत ही स्वस्थ हो, आप बहुत ही जादा बुतिमान हो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका शरीर भी बहुत ही स्वस्थ हो, अच्छा हो, स्ट्रॉंग हो एक अच्छा शरीर ही एक अच्छे मस्तिस्ख को रच दता है तो मेरा आज ये मैसेज आप सब को ये है, कि हम अपने शरीर पर, अपने स्वास पर बहुत ध्यान रखें हमारे पधान मंत्री ने भी स्वच भारत और स्वच भारत का नारा दिया था, उसके पिछे लॉजिक यही था उन्होंने कहा 10,000 step, 10,000 कदम प्रती दिन चलिए, वास्ति में हम सब को प्रती दिन एक घंटा सिर्फ अपने शरीर को देना चाहिए हम जैसे 24 घंटे में 7-8 घंटे सोते हैं, पि नहाते हैं और अपनी दैनी क्रियाओं को पूरा करते हैं उसमें से एक घंटा कम से कम हमें सिर्फ अपने शरीर पर देना चाहिए और ये समय अगर हम सुभा दें तो सबसे अच्छा है सुभा हम उठें, मौनिंग बार्ट पर जाएं, योग करें, जीम जाएं, जॉगिंग करें, कुछ करें पर जो करें, बिल्कुल करें, निमत रुप से करें और बिल्कुल उसको न चुड़ें एक घंटा हम अपने शरीर को देंगे, अपने शरीर को निचोड़ेंगे, अपने शरीर को मोड़ेंगे, अपने शरीर को कष्ट देंगे तो यकीन मानिए ये शरीर बाद में हमें कश्ट नहीं देगा शरीर का एक नियम है आप जितना शरीर को कश्ट देते हैं बाद में शरीर उतना ही आपको कश्ट कम देता है जितना आप शरीर को अराम देते हैं हम सुचते हैं कि चल हम देर तक सोएं देर से उठें, आज जो मन हूँ वो खा लें अराम करते रहें, दिन में छुटी का दिन दिन पर सोते रहें उठने की क्या जुरूत है, दो दिन नहाय नहीं, तीन दिन शेव नहीं की तो हम शरीर को अराम दे रहें, यह हम अराम नहीं दे रहें ये शरीर बाद में जाकर बहुत हमें कश देने वाला है हमारी आयू जब तक 30-35 साल तक दी है तब तक तो ठीक है पर अगर आपने 35 साल तक 40 साल तक शरीर को अराम दे दिया तो उसके बाद यकीन मानिए शरीर को अराम करने के आदत हो जाएगी और वो तमाम बिमारियों को अपनी और खीचेगा ताकि उन बिमारियों उस पर शरीर में लगें और आप उस तरह में पड़े रहे पर अगर आप शरीर में कश देंगे आप दोड़ेंगे योग करेंगे आप जोगिंग करेंगे, जिम जाएंगे, जितना शरीर को कश्क देंगे, बाद में शरीर उतना ही मजबूत होगा और 40 साल के भाईयू के बाद वो शरीर आपका उतने ही दिन आपके मजबूती से टिका रहेगा अपने वो बिमारियों को नहीं खीचेगा, तो प्रती दिन एक घंट अपने शरीर को रखें, अपने शरीर को दें, और स्वस्त रहें, स्वस्त रहें, खुश रहें, अपने शरीर को अच्छा स्वास्त देने के लिए, जैसा मैंने कहा, अपने शरीर को कश्क दें, योग करे वो समय ने कहा उसके अलावा कुछ और चीज़ों अभी ध्यान दें आज करोना महामारी में योग का महत बहुत बढ़िया है मैं तो अभी करोना हस्पिटल में ही पोस्टेड हूँ तो हमारे डॉक्टर पेशन्स को बताते हैं कि आप अगर करोना से प्रसीत हो गए हैं तो दिन और रात शाम को दो बार कम से काम अलोम विलोम करिए इससाब के लंग्स मजबूत होंगे आप कुछ योग करिए ओम का मंतरा चार जोर से ओम का उचारन करिए इससाब के लंग्स मजबूत होंगे आपने देखा होगा कुरोना की जो दुसरी लहर आई इसमें सबस्रा लोगों को जो दिक्त हुई ऑक्सीजन की दिक्त हुई उनके लंग्स कमजोर थे वो ऑक्सीजन खीच नहीं पा रहे थे अजके चलत उनको एड्मिशन होस्पिटल में अड्मिशन लेना पड़ा और बाद में कईयों के दुखत मुड़ती भी हुई तो हम ये ध्यान रखें कि हम लंग्स का एक्सरसाइज करें योग आलूम विलूम करें उसके अलावा खान पर भी ध्यान दें हमें हमेशा वैसे पदार्थ खाने चाहिए जिससे हमरी इम्मिटी मजबूत हो और जिससे शरीर के लिए अच्छा हो फल जरूर खाएं एक आठ फल रोज खाएं रोटी सब्जी खाएं चावल खाएं डाल खाएं उसके बाद आज कल जласे बेल का शर्वत है आम का शर्वत है पच्छे आम का उसको पिएं लस्ती पिएं और जितना ज़्यादा हम घर के बने खानों को पदास्तों को यूज करेंगे उतना हमारे शरीक लिए अच्छा रहेगा हमने इमिटी मजबूत होगी जितना हम बाहर का खाना खाएंगे पिज़ा हो गया या पिर और भी इस परकार स्वस्त रहिए अपने स्वस्त के बारे में सोचिए दिरगायू होंगे स्वस्त होंगे दुनिया पर बोज नहीं बनेंगे और आप भारत का नाम अपना नाम दुनिया में रोचन करेंगे धन्यवाद